गुड मॉर्निंग बच्चों, साइंस गुरुजी में आपका स्वागत है। तो आज हम हमारे Electric field के चैप्टर नंबर 1 class 12 का लेक्चर नंबर 7 करने जा रहे हैं, जिसके अंदर हम आज पढ़ेंगे Electric Dipole. ठीक है, तो electric dipole and dipole momentum के बारे में पढ़ेंगे। ओके, इससे पहले हमने बहुत सारे इंपॉर्टेंट लेक्चर्स आपके चैप्टर 1 से रिलेटेड कर चुके हैं, जो कि आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनका लिंक मिल जाएगा, वहां से आप सारे इंपॉर्टेंट लेक्चर्स को देख सकते हैं। हमने हमारी सारी videos board base, IIT, JEE, NEET वगैरह के बेस के ऊपर बनाई गई है। तो आप जितना चाहें उतना अपने हिसाब से बोर्ड प्रिपरेशन करनी है तो आप ओनली हाफ बिगिनिंग देख सकते हैं चैप्टर वीडियो की। ओके, यदि आप एडवांस की, JEE advance या NEET की तैयारी कर रहे हैं तो आप कंप्लीट वीडियो देखें। ओके, सो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर नंबर 7 है। लेक्चर नंबर 7 Electric Dipole. देखो, Electric Dipole, इलेक्ट्रिक वर्ड से आपका रिलेशन सीधा सा किससे होता है? आपका चार्ज से। क्लियर। डाइपोल मतलब डाई दो वर्ड से बना हुआ है, डाई प्लस पोल, जिसका मतलब डाई का नंबर होता है 2 एंड पोल्स मतलब हो गया आपका, पोल्स यहाँ पे किसके लिए है कि कॉर्नर्स, कॉर्नर्स मतलब टू कॉर्नर्स पे क्या होंगे, चार्ज होंगे। ठीक है, ओनली दो चार्ज का एक सिस्टम बनेगा, जिसके अंदर एक ऐसा सिस्टम होगा जिसमें दोनों चार्जेस मैग्नीट्यूड में इक्वल होंगे, लेकिन उनका नेचर क्या रहेगा, अपोजिट रहेगा। जैसे मैं आपके सामने एक Electric Dipole बनाता हूँ, ये एक पॉजिटिव क्यू चार्ज है, एक माइनस क्यू चार्ज है। ये दोनों एक दूसरे से एक बहुत स्मॉलर डिस्टेंस are पे अवेलेबल हैं, या ए पे मान लीजिए आप, ए इनके बीच के क्या है, डिस्टेंस है। तो ये जो सिस्टम बना है, ये सिस्टम यही क्या कहलाता है आपका electric dipole. Clear, electric dipole समझ में आ गया कि ए अरेंजमेंट और a system in which two charges of equal magnitude and opposite signs या opposite natures which are situated at a distance, then this system is called electric dipole. Clear? कि एक ऐसा सिस्टम, डेफिनेशन लिख देता हूं, a system in which two charges of equal magnitude and opposite nature, nature आप समझते हैं दो नेचर होते हैं, पॉजिटिव एंड नेगेटिव, ठीक है, and opposite nature, a system in which two charges of equal magnitude and opposite nature are situated for a distance, then this system is called electric dipole. Clear? तो ये आपकी Electric Dipole की डेफिनेशन आ गया, ये आपका डायग्राम आ गया। ये दोनों चार्जेस, ये वाला और ये वाला चार्जेस, इन दोनों के मैग्नीट्यूड इक्वल होंगे। ये Q है तो ये भी Q रहेगा, ये 4Q है तो ये भी 4Q रहेगा, बट ये एक पॉजिटिव होना चाहिए, एक नेगेटिव होना चाहिए। आप कहोगे सर कि ये A कितनी हो सकती है, तो ये A बहुत छोटी डिस्टेंस होती है। क्यों? क्योंकि आपको पता ही होगा कि ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, तो एक दूसरे को क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे। और ये लास्ट पोजीशन है जिस पोजीशन पे ये पॉजिटिव और नेगेटिव एक दूसरे के पास आते हैं, इससे कम पास और ये नहीं आ सकते हैं, ठीक है। तो ये डिस्टेंस आ गई। अब यहाँ पे एक वर्ड आता है आपका Dipole Moment. Dipole momentum मतलब इसको किससे डिनोट करते हैं, P से। ये एक वेक्टर क्वांटिटी है। डाइपोल मोमेंटम क्या है, एक वेक्टर क्वांटिटी है। किसी भी डाइपोल का डाइपोल मोमेंटम रहेगा, ठीक है। तो डाइपोल मोमेंटम क्या होता है, dipole momentum is equal to the, अभी मैं इसका मैग्नीट्यूड लेता हूँ, मैग्नीट्यूड की डेफिनेशन, मैग्नीट्यूड के अकॉर्डिंग आपका फॉर्मूला बताता हूँ। तो distance between charges multiply charge on any one, charge of any one, ठीक है। किसी भी एक इन दोनों चार्जेस के बीच की डिस्टेंस को इन दोनों में से किसी भी एक की वैल्यू से अपन क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई। दोनों की वैल्यू से नहीं करेंगे, एक की वैल्यू से करेंगे। तो यहाँ पे फॉर्मूला क्या बन गया, ए मल्टीप्लाई चार्ज, चाहे क्यू ले लो चाहे ये वाला क्यू ले लो, ए क्यू।
किसका फॉर्मूला आ गया? P का, Dipole momentum का, A multiply by Q, A Q। Clear? तो ये अब देखो मैंने बताया कि ये वेक्टर क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी है तो सर इसकी डायरेक्शन होनी चाहिए। तो हमेशा जो इसकी डायरेक्शन होती है Dipole मोमेंटम की, तो इसकी डायरेक्शन हमेशा आपको क्या मिलेगी? Negative to positive. यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखनी है, नेगेटिव टू पॉजिटिव मतलब नेगेटिव टू पॉजिटिव, ये आ गई किसकी डायरेक्शन? P की डायरेक्शन आ गई। ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखना, Electric field की डायरेक्शन क्या होती है भैया? Electric field की डायरेक्शन होती है positive to negative, positive to negative किसकी? ई की डायरेक्शन। और P की डायरेक्शन क्या आ गई? नेगेटिव टू पॉजिटिव, मतलब पॉजिटिव से नेगेटिव किसकी डायरेक्शन रहेगी? Electric field की, और नेगेटिव से पॉजिटिव किसकी रहेगी? Dipole मोमेंटम की। मतलब Dipole मोमेंटम की डायरेक्शन हमेशा Electric field की डायरेक्शन के क्या होती है? अपोजिट होती है। क्लियर? कोई डाउट नहीं? फॉर्मूला हो गया, डेफिनेशन हो गई। यूनिट, यूनिट की बात करेंगे। यूनिट क्या आएगी कि सर यूनिट बताओ, यूनिट फाइंड करो बेटा। ये चार्ज है, चार्ज की यूनिट क्या होती है? कूलाम, कूलाम मल्टीप्लाई, ये क्या है? डिस्टेंस, डिस्टेंस की यूनिट क्या होती है? मीटर, मीटर का सर कूलाम मीटर। ये क्या आ गई? इसकी यूनिट आ गई, ये मैग्नीट्यूड आ गया, ये डायरेक्शन आ गई। क्लियर? पांचों पॉइंट, चारों पॉइंट हो गए, डेफिनेशन, फॉर्मूला, यूनिट और डायरेक्शन। क्लियर? डायग्राम आ गया आपका। अब देखो, अब हम फाइंड करेंगे Electric Dipole के कारण अलग अलग पॉइंट्स पे, Electric Dipole के कारण अलग अलग पॉइंट्स पे क्या electric field intensity, electric dipole के कारण अलग अलग फील्ड पे Electric field intensity. देखो कोई एक डाइपोल लिया अपन ने, plus Q minus Q, clear, plus Q and minus Q. अब देखो प्लस क्यू और माइनस क्यू के लिए ये कोई डाइपोल बन गया, इनके बीच की डिस्टेंस ये आ गई। अब इस डाइपोल के कारण पॉइंट्स कहाँ कहाँ पे हो सकते हैं जहाँ पे अपन Electric field की इंटेंसिटी निकाल सकते हैं? यहाँ पे हो सकते हैं, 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 यहाँ पे, हर जगह कहीं पे भी निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात किसकी बात करेंगे? इस पॉइंट की, इनको बाद में बात करेंगे। क्लियर? तो सबसे पहले इस पॉइंट की बात करते हैं, इस पॉइंट पे। तो इस पॉइंट वाली पोजीशन को, इस पोजीशन को क्या बोलते हैं? Axial position. क्या बोलते हैं? Axial position. या आपको अदर वर्ड्स में क्या बोल सकता है कि इलेक्ट्रिक Electric field intensity on a axial point by a electric dipole. Electric dipole के कारण ए यानी एक एक्सियल पॉइंट पर Electric field की इंटेंसिटी, एक्सियल पॉइंट ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, किधर भी हो सकता है। अब देखो भाई, देखना अब अच्छे से, ये डिस्टेंस ए आ गई, ए की जगह मैं इसको क्या ले लेता हूँ, 2a ले लेता हूँ। मैंने क्या करा, 2a। Sir क्यों ली 2a? क्या देखो यहाँ पे ये कितनी हो जाएगी, ये इनका मिड पॉइंट आएगा कोई ना कोई, ओके। जो इस मिड पॉइंट पे Electric field क्या होगा, इस मिड पॉइंट पे बताइए, दिमाग लगाइए। देखो इस मिड पॉइंट पे इधर से डिस्टेंस ए, इधर से डिस्टेंस ए, दोनों की Electric field intensity, sorry दोनों की नेचर कैसा है, अपोजिट। अपोजिट तो नेगेटिव वाला किधर करेगा Electric field, नेगेटिव वाला अपनी तरफ, पॉजिटिव वाला अपनी तरफ, कसर नहीं होगी इस पॉइंट पे जीरो। कहाँ पे होगा ऐसा पॉइंट इन दोनों के कारण जहाँ पे Electric field intensity जीरो होगी, तो वो कहाँ पे होगा बताइए? इस साइड, इस साइड होगा क्या? देखो Electric field पॉजिटिव से बाहर की तरफ, नेगेटिव से अंदर की तरफ, लेकिन इसकी वैल्यू ज़्यादा रहेगी, इसकी वैल्यू कम हो जाएगी, तो ये भी पॉसिबल नहीं है। तो वो अलग टॉपिक है, वो अलग बात करेंगे अपन, ठीक है, उसके बारे में बाद में बात करेंगे। अभी अपन किसके बारे में बात करते हैं कि Electric Dipole के कारण किसी भी पॉइंट पर Electric field की इंटेंसिटी, इस पॉइंट को क्या नाम दे दिया मैंने, पी पॉइंट दे दिया, ठीक है, ये पी पॉइंट पे, ओके। सो देखो मान लीजिए सेंटर से इसकी डिस्टेंस कितनी है, एल है, और ये कितनी है, ए। तो यहां से यहां तक के कंप्लीट डिस्टेंस कितनी आ गई, एल प्लस ए, क्लियर। और इस चार्ज से कितनी आई, एल माइनस ए, क्लियर। इस वाले चार्ज से इसकी डिस्टेंस कितनी आ गई, एल प्लस ए, और इस वाले चार्ज से इसकी डिस्टेंस एल में से ए गया तो एल माइनस ए, क्लियर। अब देखो लेट इसको ए, इसको बी और इसको P, let electric field due to A point charge E1, E1 की क्या आएगा, देखो देखो Electric field intensity A के कारण निकालनी है, मतलब सब कुछ भूल जाओ, ए को ध्यान रखो, 1/4 पाई एप्सिलॉन not, clear. ये एक पूरा एक किसमें है, वैक्यूम में है ये पूरा सिस्टम, ओके। सो 1/4 पाई एप्सिलॉन not क्या, Q upon R square, distance यहां से यहां तक की L plus ए का होल स्क्वायर। ओके, अब वेक्टर लगाया तो डायरेक्शन लिखनी पड़ेगी। डायरेक्शन किधर होगी? ए पी पॉजिटिव है तो बाहर की तरफ, पॉजिटिव है तो बाहर की तरफ E1 vector, A P direction में, ठीक है, A to P direction. अब electric field due to B point charge E2 vector is equal to similar 1/4 pi epsilon naught Q upon, देखो मैंने, अब तुम कहोगे सर ये माइनस क्यू नहीं लिया, भाई माइनस क्यू इसलिए नहीं लिया क्योंकि अपन कभी भी Electric field के फॉर्मूले में चार्ज के साइन को काम में नहीं लेते हैं, ठीक है। तो इसका क्या हो गया, L minus E का होल स्क्वायर। इसकी डायरेक्शन क्या होगी, पॉजिटिव में किधर होती है, नेगेटिव में किधर होती है, अंदर की तरफ, E2 vector कहाँ से, PB direction में। ओके, समझ में आ गया। अब मेरे को एक बात बताओ, E1 बड़ा होगा या E2 बड़ा होगा? यहाँ से इस पे जो फील्ड रहेगा वो बड़ा होगा या ये वाला फील्ड बड़ा होगा, ए वाला फील्ड बड़ा होगा या बी वाला? तो अपन क्या कहेंगे सर, बी की डिस्टेंस कम है तो बी की फील्ड ज़्यादा हो गई, ए की डिस्टेंस ज़्यादा है तो ए की फील्ड कम हो गई। तो अपन क्या कहेंगे, E1 is less than to E2, E1 जो है वो E2 से छोटा है, एंड सो, और दोनों की डायरेक्शन क्या है, अपोजिट है, डायरेक्शन अपोजिट है तो इसके ऊपर नेट Electric field निकालना होगा, तो E net is equal to बड़े में से छोटा घटा दो भाई, बड़ा कौन सा है, बड़ा कौन सा है, E2 minus E1, clear. और डायरेक्शन किधर आएगी, बड़े की डायरेक्शन, जो बड़ा है उसकी डायरेक्शन में चलेगा, बड़ा कौन है, E2, E2 की डायरेक्शन आएगी, तो डायरेक्शन क्या आ गई, डायरेक्शन क्या आई, PB, PB, direction क्या आ गई, PB। अब मैं ओनली पहले क्या किसकी बात करता हूं, मैं ओनली इसके मैग्नीट्यूड की बात कर रहा हूं, ज़्यादा डायरेक्शन की बात नहीं करूंगा। डायरेक्शन पता चल गई आपको, PB direction आपको P से B की तरफ आएगी, क्लियर। अब देखो E2 की वैल्यू रखो 1/4 pi epsilon naught Q upon L plus sorry L minus A का square plus sorry minus 1 upon 4 pi epsilon naught Q upon L plus A का स्क्वायर। मैग्नीट्यूड की बात कर रहा हूँ भाई, तो डायरेक्शन नहीं लिख रहा हूँ मैं। कॉमन क्या आ गया, Q आ गया, 4 पाई एप्सिलॉन not आ गया, अंदर क्या बच गया 1 अपॉन एल माइनस ए का whole square plus sorry 1 upon L plus A का होल स्क्वायर। क्लियर? इधर कर देता हूं मैं आगे का। तो इन दोनों में क्या होगा, एलसीएम ये आ गया Q upon 4 pi epsilon naught, LCM क्या आया, एलसीएम L minus ए का होल स्क्वायर, L plus ए का whole square, L minus A का whole square plus L plus A का whole square. Okay, so LCM लेने के बाद ये वाला इधर आ जाएगा, ये वाला इधर चल जाएगा। L plus ए का होल स्क्वायर खोल लो डायरेक्ट ही, बीच में माइनस है, ठीक है, बीच में क्या है, माइनस है, वो माइनस लगा दिया मैंने, और यहाँ पे क्या आ जाएगा ये, तो L square plus A square minus 2AL, ये बॉक्स बंद करो, इसको मैं क्या लिख देता हूँ, Q upon 4 pi epsilon naught, क्या बच गया, L square plus A square plus 2AL minus L square minus A square plus 2AL upon similar, sorry बीच में मल्टीप्लाई आएगा। ओके, देखो Q upon 4 pi epsilon naught, L square से L square cancel, A square से ए स्क्वायर कैंसिल, क्या बच गया 4AL। नीचे क्या होगा, नीचे देखना, देखो मैं दिखाता हूँ यहाँ पे L minus A, L minus A, L plus A, L plus A, A minus B, A plus B, L square minus A square का होल स्क्वायर। ठीक है, आ गया समझ में। इन दोनों से एक बार बन जाएगा और इन दोनों से एक बार बन जाएगा, ठीक है, ये बन जाएगा। तो L square minus A square का होल स्क्वायर। ओके, अब देखो 1/4 pi epsilon naught, इसको मैंने लिख दिया, Q को इधर ले गया तो 2AQ multiply L upon, यहाँ पे भी लिख दिया मैंने similar L square minus A square का होल स्क्वायर, और यहाँ पे क्या आ गया 2 मल्टीप्लाई, इस 4 को 2 मल्टीप्लाई बाई 2 में लिख दिया, ए ऐसे कैसे आ गया, Q यहाँ पे आ गया, L यहाँ पे आ गया, ये क्या बन गया 2A into Q, 2A into Q। Electric dipole momentum, dipole momentum क्या होता है, charge multiply distance 2A, 2AQ, 2AQ। तो यहाँ पे क्या आ गया P 1/4 पाई, या कहाँ पे लिख देता हूँ, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं 1/4 पाई एप्सिलॉन not 2P। नीचे देखो ये जो ए की डिस्टेंस मैंने अभी आपको बताई थी कि ए जो रहेगा वो बहुत छोटा रहेगा, जबकि L कहीं पे भी हो सकता है, तो ए स्क्वायर बहुत ए छोटा है तो ए स्क्वायर उससे भी छोटा होगा, तो ए स्क्वायर छोड़ देंगे और क्या बचेगा एल स्क्वायर। ठीक है, एल स्क्वायर का स्क्वायर क्या बन गया, एल की पावर 4, ये कट गया 1/4 pi epsilon naught 2p upon L cube. Clear. ये क्या आ गया आपका ई नेट। डायरेक्शन करेंगे तो डायरेक्शन क्या आएगी इसकी, PB, P से बी की डायरेक्शन में। अब देखो Electric field की डायरेक्शन क्या होती है, Electric field की डायरेक्शन है बताओ, पॉजिटिव टू नेगेटिव, पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ। देखिए Electric field की डायरेक्शन किधर होती है, नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ, मतलब इस तरफ। Electric field की डायरेक्शन किधर है, इधर, और इसकी डायरेक्शन किधर है, इधर। तो मतलब यहाँ पे क्या कहेंगे कि यहाँ पे इस कंडीशन में Electric field की जो डायरेक्शन रहेगी वो Dipole मोमेंटम की डायरेक्शन के क्या रहेगी, अपोजिट रहेगी। कैसी रहेगी, अपोजिट, उल्टी रहेगी। ठीक है, तो E vector is equal to -1/4 pi epsilon naught 2p vector upon L cube. Minus किसको बता रहा है ये कि ई वेक्टर और पी वेक्टर की डायरेक्शन क्या रहेगी, अपोजिट रहेगी। पी वेक्टर की नेगेटिव टू पॉजिटिव, और ई की भी क्या आ रही है, सॉरी माइनस नहीं आएगा यहाँ पे, क्यों, क्योंकि अपने ई की डायरेक्शन क्या है, इस ई की, ई नेट की PB, P से B की तरफ, और Electric Dipole मोमेंटम की भी क्या रहती है, नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ, तो सिमिलर डायरेक्शन रहेगी। तो एक्सियल कंडीशन में क्या रहेगा, हमेशा जो Electric field की डायरेक्शन रहेगी वो हमेशा Dipole Moment की डायरेक्शन के अंदर ही रहेगी, सिमिलर डायरेक्शन रहेंगी दोनों, इसलिए यहाँ पे कोई ना नेगेटिव आएगा, पॉजिटिव तो रहता ही है ऑलरेडी, ठीक है, तो यहाँ पे नेगेटिव नहीं आएगा। इस तरीके से आपका एक्सियल पॉइंट पे electric field by a dipole is completed, ठीक है, वो कंप्लीट हो गया है आपका। अब नेक्स्ट पढ़ेंगे अपन, नोट करना चाहोगे नोट कर लो बेटा, नोट कर लो आराम से, पढ़ते रहा करो, पढ़ाई करा करा करो, ठीक है, पढ़ाई नहीं करोगे तो कुछ नहीं होगा, पढ़ाई करा करो। नेक्स्ट अब पढ़ेंगे हम हॉरिजॉन्टल पॉइंट पे। जब कोई पॉइंट Electric Dipole के सेंटर से x distance पे या उसके ऊपर हॉरिजॉन्टल पॉइंट पर रहे, ठीक है, तब उस पॉइंट पे Electric field intensity क्या होगी। देखो मान लीजिए यहाँ पे electric field at horizontal point from the center of electric dipole, मतलब Electric Dipole ये आ गया आपका electric dipole, positive negative distance आ गई अपनी 2a। पता है क्यों लेते हैं 2a? ताकि सिंपल हो जाए अपना a और a। Okay, अब देखो इसके मिड पॉइंट से एकदम हॉरिजॉन्टल, ज़्यादा ऊपर हो गया, इस जगह करता हूँ मैं, ठीक है। इस पॉइंट पे अपन को क्या निकालनी, Electric field intensity. Clear? अब देखिएगा थोड़ा सा ध्यान रखना है यहाँ पे। देखो पॉजिटिव है तो पॉजिटिव के कारण Electric field कहाँ होगा, बाहर की तरफ का सर, बाहर की तरफ, E1 vector. Negative है तो Electric field किधर होगा, इस लाइन पे अंदर की तरफ, E2 vector, ठीक है। अब देखो E1 vector और E2 vector अलग अलग डायरेक्शन में जा रहे हैं, अलग अलग डायरेक्शन में जा रहे हैं, तो हम क्या करेंगे इसके, वेक्टर्स निकालेंगे अलग से, ठीक है। ये थीटा एंगल आ गया, ये थीटा एंगल आ गया, तो ये भी आपका थीटा एंगल आ गया, ओके, तो देखो मैं इस डायग्राम को थोड़ा यहाँ पे समझा देता हूँ आपको अच्छे से। E1 vector, E2 vector, ये थीटा आ गया। ओके, तो अब देखना ये E2 vector है, ये थीटा हो गया तो ये भी थीटा, ये थीटा तो ये थीटा। तब मेरे को ये बताओ ये क्या होगा, क्या है ये? परपेंडिकुलर है, ठीक है। ये क्या है? परपेंडिकुलर है। परपेंडिकुलर के लिए क्या आएगा E2 vector का? E2 sine theta. ऐसे सिमिलरली E1 sine theta, ये थीटा तो ये भी थीटा। इस थीटा के सामने वाला ये वाला बेस, बेस के लिए क्या आएगा? E1 cos theta, और E2 के लिए भी क्या आएगा? E2 cos theta. अब देखो E1 sine theta और E2 sine theta दोनों मैग्नीट्यूड में इक्वल है, distance Q, sorry charge Q, distance ये मान ली x point, इसको मान लिया r, तो ये r तो ये भी क्या हो जाएगा r, क्योंकि दो साइड इक्वल है, इसकी भी दो साइड इक्वल है, ये एंगल इक्वल है, परपेंडिकुलर है तो 90 डिग्री, इसलिए अपने आप ही क्या हो गया ये r तो ये r। अब r distance equal हो गई, चार्ज इक्वल हो गया, तो Electric field intensity का मैग्नीट्यूड तो क्या रहेगा? इक्वल रहेगा। इसलिए E1 sine theta और E2 sine theta एक दूसरे को क्या कर देंगे? डिसअलाउ कर देंगे, मतलब कैंसिल कर देंगे, इन दोनों का फर्क ही नहीं पड़ेगा। तो फर्क किसका पड़ेगा? E1 cos theta और E2 cos theta का, क्योंकि दोनों सेम डायरेक्शन में है, मतलब इस पॉइंट पे Electric field की डायरेक्शन क्या होगी? इस तरफ ऐसे जाएगा Electric field, ये फील्ड लाइंस के रूप में ऐसे, ठीक है। तो Electric field कैसे जाएगा? इस तरीके से। क्लियर, समझ में आ गया? तो Electric field की डायरेक्शन किधर हो गई? इस साइड, ये डायरेक्शन क्लियर हो गई। अब मेरे को ये बताओ इस पॉइंट पे नेट Electric field क्या होगा? नेट Electric field देखो, अब क्रॉस कर इसको इरेज कर देता हूँ, अब आप वहां से समझ जाओगे। नेट Electric field क्या होगा? E net is equal to E cos theta plus E2 cos theta, E1 cos theta plus E2 cos theta. Clear? तो देखो क्या आ गया, दोनों E1 और E2 दोनों इक्वल है, तो 2E cos theta, E की वैल्यू कितनी है 1/4 pi epsilon naught Q upon distance कितनी है r, r square multiply cos theta, cos theta यहां से निकालो, cos theta, cos theta is equal to base upon hypotenuse, base कितना है a, hypotenuse कितना है r।
क्लियर? तो A upon R, okay, 2 multiply 1 upon 4 pi epsilon naught, Q क्या है देखो, हाँ Q upon R क्या है, R क्या हुआ, R क्या है, यह एक राइट एंगल ट्रायंगल है, तो hypotenuse R square is equal to A square plus X square. Clear? Value put कर दूं ये वाली, A square plus X square multiply A multiply A square plus X square का अंडर रूट, क्या आ गया 1 upon 4 pi epsilon naught 2 A Q, P vector is equal to 2 A Q, distance 2 A charge Q, तो P upon A square plus X square के पावर 3/2, ये 1 है, ये हाफ है, 1 and half 3/2। Similarly क्या x is greater than greater than to a, so x square is also greater than greater than greater than to a square. So a square का अपन छोड़ देंगे, क्या आ जाएगा 1 upon 4 pi epsilon naught p upon x की पावर 3 E net. लेकिन यहाँ पे E vector net की वैल्यू क्या होगा, क्या फॉर्मूला होगा, 1 upon 4 pi epsilon naught p vector upon x के power 3। But P vector dipole momentum की क्या होती है direction, negative to positive. Dipole momentum की डायरेक्शन कितनी है, नेगेटिव टू पॉजिटिव, जबकि वो किधर जा रहा है Electric field अपोजिट डायरेक्शन, इसके अपोजिट डायरेक्शन, मतलब यहाँ पे क्या जाएगा माइनस। यह आ गया आपका net electric field at the point, at the horizontal point from the mid point of electric dipole. Electric dipole के मिड पॉइंट से हॉरिजॉन्टल पॉइंट पे नेट Electric field क्या आएगा 1 -1 upon 4 pi epsilon 0 P upon x cube. ये माइनस किसके लिए है, ये माइनस इसलिए बता रहा है कि ये जो Electric Dipole मोमेंटम है वो Electric field की डायरेक्शन के क्या है, अपोजिट है। क्लियर? कोई डाउट नहीं है? बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तो इस तरीके से आपका Electric Dipole के दो ही पॉइंट्स हैं आपके, ठीक है।
ये आपका कंप्लीट होता है, आपको कोई ज़्यादा वर्क नहीं करना है। दोनों डेरिवेशन बहुत ही सिंपल है, अच्छे से पढ़िए, ठीक है। कोई भी यदि डाउट हो, कोई भी यदि हेल्प चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। कोई टॉपिक यदि आपको समझ में नहीं आ रहा है तो उसके बारे में आप बताइए, ठीक है। तो इस तरीके से हमारी वीडियो कंप्लीट होती है। कल फिर मिलते हैं। Okay, bye bye. Regular classes लेते रहें, रोज़ाना सुबह 10 बजे आपको वीडियो अपलोड कर दी जाती है, रोज़ाना सुबह 10 बजे। वहाँ पे उस समय आप अपने नोटबुक पेन वगैरह लेके आसानी से पढ़ें। कोई भी दिक्कत हो आप मेरे को ज़रूर बताएं। Thank you, bye bye. Channel को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Take care.